वेलकम दोस्तों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं real numbers and their decimal expansion. Real numbers और उनका decimal expansion. और इसके साथ ही हम आज ये भी पढ़ेंगे कि कैसे आप ये पहचानोगे कि कोई गिवन रियल नंबर Rational है या Irrational है। तो हम दो चीज़ें आज पढ़ेंगे कि पहला तो किस तरह से किसी रियल नंबर का आप decimal expansion निकालते हो, और दूसरा आपको एक गिवन रियल नंबर होगा तो कैसे पहचानोगे कि वो Rational है या Irrational है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मान लीजिए हमें एक गिवन रियल नंबर है ए, हमें let a given real number हमें ए बाई बी के फॉर्म में दे दिया है। ठीक है, ए बाई बी के फॉर्म में एक गिवन रियल नंबर है, तो ये एक फ्रैक्शन के फॉर्म में है। ठीक है, फ्रैक्शन के फॉर्म में। अब हमें इस नंबर का decimal expansion निकालना है। जैसे कि अगर हमें टू दे दिया तो आप इसको टू अपॉन वन लिख सकते हो, आपको थ्री दे दिया तो थ्री अपॉन वन लिख सकते हो, और फ्रैक्शन में दिया तो वो तो ए अपॉन बी के फॉर्म में पहले से ही है, जहाँ पर ए को न्यूमरेटर बोलते हो और बी को डिनोमिनेटर बोलते हो। ठीक है, ये ए अपॉन बी को आप इस तरह से लिख सकते हो, ए डिवाइडेड बाय बी। ठीक है, इसका मतलब न्यूमरेटर बिकम्स डिविडेंड और डिनोमिनेटर बिकम्स डिवाइजर। ठीक है, और इसको सॉल्व करके जो क्वोशेंट आता है that is the decimal expansion of this given real number. ठीक है, तो and on solving this this by division the quotient gives our required decimal expansion. So example, तो हम तीन एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं। पहला एग्जाम्पल है हमें टेन अपॉन थ्री हमने ले रखा है, दूसरा एग्जाम्पल सेवन अपॉन एट, तीसरा एग्जाम्पल वन अपॉन सेवन। आप ध्यान दीजिए, हम कुछ इन्फरेंस निकालने वाले हैं इसके बाद, इसको ऑब्जर्व करके हम कुछ निष्कर्ष निकालने वाले हैं इसका। ठीक है, तो सबसे पहले हमने टेन को जब थ्री से डिवाइड करा तो आप ध्यान से देखिए क्या होता है। तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, रिमाइंडर बचा वन पॉइंट ज़ीरो, और फिर हमने करा, फिर नाइन बचा, फिर वन रिमाइंडर बचा, फिर उसके बाद सॉल्व करते गए। तो ये एक ऐसा डिवीजन है, आप इसको खुद से करके भी देखोगे तो आपको पता चलेगा कि ये डिवीजन कभी ख़त्म नहीं होता है। मतलब आप इसको डिवीजन करते जाओ करते जाओ, आपको कभी भी रिमाइंडर ज़ीरो नहीं मिलेगा। ठीक है, इसके साथ ही इसमें एक और ऑब्जर्वेशन आपको पता चल रहा है कि ये जो पॉइंट के बाद थ्री है, ठीक है, यही बार बार रिपीट होगा, बार बार रिमाइंडर वन बचेगा और बार बार क्वोशेंट थ्री बचेगा, और ये डिवीजन कभी ख़त्म नहीं होगा। ठीक है, ये इसका एक ऑब्जर्वेशन है जो कि आप करके भी देख सकते हो।
चलिए, दूसरा हमने एक डिवीजन लिया सेवन अपॉन एट, ठीक है। सेवन अपॉन एट को जब हमने सॉल्व करा तो हमने देखा कि कुछ steps करने के बाद, भले ही हमें तीन चार steps करने पड़े, ठीक है, लेकिन तीन चार steps करने के बाद हमें फाइनल रिमाइंडर कितना मिल रहा है, ज़ीरो मिल रहा है, ठीक है। तो रिमाइंडर इज़ ज़ीरो। तो यहाँ इन दोनों टाइप के क्वेश्चंस को, इन दोनों टाइप के फ्रैक्शन को रिमेन जब हमने DECIMAL EXPANSION निकाला तो हमने ये ऑब्जर्व करा कि हमारे पास दो टाइप के फ्रैक्शंस होते हैं या फिर दो टाइप के REAL NUMBERS होते हैं, जिनका हम जब DECIMAL EXPANSION निकालते हैं तो दो टाइप के ऑब्जर्वेशन करते हैं। पहला, या तो उनका जब डिवीजन हम करेंगे या तो वो डिवीजन होके एकदम रिमाइंडर ज़ीरो आ जाएगा या फिर रिमाइंडर कभी भी ज़ीरो नहीं आएगा, ठीक है, वो Non-Terminating होगा। जिनका रिमाइंडर ज़ीरो हो जाता है, जिन REAL NUMBERS का DECIMAL EXPANSION ख़त्म हो जाता है, मतलब कुछ सॉल्व करने के बाद वो रिमाइंडर ज़ीरो आ जाता है या डिवीजन ख़त्म हो जाता है, ऐसे DECIMAL NUMBERS को हम Terminating Decimal Numbers बोलते हैं। और जिन DECIMAL NUMBERS का रिमाइंडर कभी भी ज़ीरो नहीं आता है, आप चाहे जितने भी steps कर लो, ऐसे REAL NUMBERS को आप Non-Terminating Decimal Numbers बोलते हो, ठीक है। तो इसी ऑब्जर्वेशन के साथ हम एक और अगर हमने क्वेश्चन लिया वन अपॉन सेवन, तो आप इसको जब सॉल्व करोगे तो आप ऑब्जर्व करोगे, आप इसको करके भी देख सकते हो, मैंने काफ़ी किया है और इसके बाद भी ये कंटिन्यू होता रहेगा। इसमें क्या है, जब आप इसको सॉल्व करोगे तो इसमें भी रिमाइंडर कभी ज़ीरो नहीं आ रहा है, लेकिन एक इसमें भी खास बात यह है कि ये जो पैटर्न है one four two eight five seven point के बाद, डेसिमल के बाद one four two eight five seven, ये बार बार रिपीटिंग है। इसमें और फर्स्ट वाले क्वेश्चन में ये अंतर है, फर्स्ट वाले क्वेश्चन में सेम डिजिट थ्री जो था वो बार बार रिपीटिंग हो रहा था और यहाँ पर एक पेयर ऑफ, ठीक है, और कॉम्बिनेशन ऑफ डिजिट्स है जो बार बार रिपीट होगा, ठीक है। यहाँ पे point three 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 आ रहा था, यहाँ पे point one four two eight five seven, one four two eight five seven, one four two eight five seven करके एक सीरीज इस तरह से चलती ही चली जाएगी, ठीक है। ये भी Non-Terminating Decimal Number है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं अब। तो यहाँ देखिए REAL NUMBERS, तो हमने ऑब्जर्वेशन क्या किया, जो REAL NUMBER हमारे पास होते हैं, हम जब उनका DECIMAL EXPANSION निकालते हैं, ठीक है, जो REAL NUMBERS होते हैं जब हम उनका DECIMAL EXPANSION निकालते हैं बाय रियल division method, तो हमें दो टाइप के ऑब्जर्वेशन मिलते हैं। पहला, या तो वो Terminating Decimal Number होगा या फिर Non-Terminating Decimal Number हो जाएगा, मतलब या तो उसका रिमाइंडर ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है, तो वो Terminating डेसिमल कहलाएगा, या फिर वो Non-Terminating डेसिमल कहलाएगा, उसका रिमाइंडर कभी भी ज़ीरो नहीं आएगा, ठीक है।
जिसमें रिमाइंडर ज़ीरो आता है उसके कुछ एग्जाम्पल लिखे हैं, जैसे कि ये एक Number है, ठीक है, ये एक Number है, decimal number है। अब ये कैसा Number है, तो ये ये Number आपका टर्मिनेट हो जा रहा है। देखिए कुछ डिजिट्स के बाद, डेसिमल के बाद कुछ डिजिट्स के बाद ये खत्म हो जा रहा है, फिर आप और आगे डिजिट्स नहीं लिख रहे हो, तो this is terminating decimal and terminating decimal can very much be expressed in the form P by Q, ठीक है। सेवन अपॉन एट को सॉल्व करा तो ये आता है, ठीक है। उसी तरह टेन अपॉन फोर को सॉल्व करोगे तो टू पॉइंट फाइव आएगा। This is also terminating decimal, आप सॉल्व करके देख सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Non Terminating decimals, जिनको आप रिमाइंडर जिनका कभी भी ज़ीरो नहीं आता, ऐसे लॉन्ग division method आप उनको करते चले जाओ वो कभी भी ख़त्म नहीं होते, उनको Non Terminating decimal numbers बोलते हैं। अब ये दो टाइप के होते हैं, पहला या तो रिकरिंग डेसिमल जिसको कि रिपीटिंग decimal numbers भी बोलते हो, और दूसरा नॉन रिकरिंग या नॉन रिपीटिंग डेसिमल्स, ठीक है। अब रिकरिंग डेसिमल्स क्या होते हैं? रिकरिंग डेसिमल वही होते हैं जो हमने यहाँ पे पढ़े, जो एक पर्टिकुलर पैटर्न के साथ बार बार रिपीट करते हैं, ठीक है, जो एक पर्टिकुलर पैटर्न के साथ बार बार रिपीट करते हो, तो those numbers show a repeating pattern, ठीक है, ऐसे नंबर्स को रिकरिंग decimal numbers बोलते हैं। और non recurring decimal numbers they don't, they do not show any fixed repeating pattern, ठीक है, उनमें आपको कोई भी रिपीटिंग पैटर्न नहीं ऑब्जर्व होता है, ठीक है। ऐसे नंबर्स को आप नॉन रिपीटिंग नंबर्स या नॉन रिकरिंग decimal numbers बोलते हो। अब आपको ये बात याद रखनी है कि जो ये Terminating decimal numbers होते हैं और ये रिकरिंग decimal numbers होते हैं, इन दोनों को, ठीक है, Terminating decimal numbers और रिकरिंग decimal numbers, इन दोनों को आप p अपॉन q के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हो, और इसलिए आप इन, इन दोनों कैटेगरी के नंबर्स को Rational Numbers बोलते हो। मतलब ऐसे नंबर्स जो कि Terminating decimal numbers के फॉर्म में लिखे जा सकते हैं या फिर जो कि रिकरिंग decimal numbers के फॉर्म में लिखे जा सकते हैं, आप उन दोनों टाइप के नंबर्स को Rational Numbers बोलते हो। हम इन दोनों टाइप के नंबर्स को p अपॉन q के फॉर्म में लिख सकते हैं, जो कि हम आने वाली class में सीखेंगे, ठीक है। तो these can be expressed in p by q form where p and q are integers and q that is denominator is not equal to zero, ठीक है। रिकरिंग डेसिमल क्या होते हैं मैंने ये बता दिया। हिंदी मीडियम वालों बच्चों के लिए पुनरावृत्ति श्रृंखला बन जाती है, मतलब रिपीटिंग, बार बार अपने आप को रिपीट करने वाली एक श्रृंखला बन जाती है, ठीक है। और Non Terminating recurring numbers को बोल जाते बोलते हैं हम अनवसानी आवर्ती, ठीक है, Non Terminating recurring numbers. तो उसके बाद फिर ये जो Non Terminating और नॉन रिकरिंग डेसिमल्स हैं, ठीक है, इनको कहते हैं अनवसानी अनावर्ती, हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए ये Irrational Numbers होते हैं, ठीक है। तो ये Irrational Numbers होते हैं, ठीक है।
अब मैं आपको एक डायग्राम से समझाता हूँ कि Rational Numbers और Irrational Numbers की आप पहचान कैसे करोगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ लिखते हैं रियल नंबर्स। अब हम जानते हैं रियल नंबर्स दो टाइप के होते हैं, ठीक है, दो टाइप के होते हैं। पहला होता है आपका Rational Numbers और दूसरा Irrational Numbers, ठीक है। अब Rational Numbers कौन होते हैं? Rational Numbers वो होते हैं जिनको p upon q के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हो, जहाँ पे p और q integer होता है और q not equal to zero होता है, ठीक है। Irrational Numbers ऐसे नंबर्स होते हैं जिनको p upon q के फॉर्म में रिप्रेजेंट नहीं किया जा सकता, ठीक है, जहाँ पर p और q integer हो और q zero ना हो, ठीक है। अब मैं बताता हूँ कि इनकी पहचान क्या होती है, कैसे आप पहचानोगे कोई नंबर Rational है या कोई नंबर Irrational है, ठीक है। तो जो Rational Numbers होते हैं इनकी दो पहचान होती है, मतलब दो टाइप के जो नंबर्स होंगे आप उनको बोलो, अगर वैसे नंबर आपको कहीं दिखेंगे तो आप बोलोगे कि वो Rational Number है। पहला type terminating decimal number, terminating decimal numbers, ठीक है, Terminating decimal numbers. अगर कभी भी आपको Terminating decimal numbers मिले तो आप बोलोगे कि वो Rational Numbers है और ऐसे नंबर्स को आप p by q के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट जो कैटेगरी आती है that is non terminating, that is non terminating recurring numbers, ठीक है। ऐसे भी जो नंबर्स होते हैं उनको आप Rational Numbers बोलते हो। जैसे कि ये डायग्राम में आप देख रहे हो, जो Terminating decimal numbers हुए और non terminating recurring decimal numbers हुए, इन दोनों को आपने Rational Numbers बोला है। मैं इनको बताऊंगा कि इसको कैसे p upon q के फॉर्म में लिखा जाएगा, ठीक है। बट फिलहाल आप ये समझिए कि अगर Terminating decimal numbers हुए या recurring decimal numbers हुए, आप इन दोनों को Rational Numbers बोलोगे। दोस्तों जब हम Irrational Numbers की बात करते हैं, Irrational Numbers भी दो टाइप के होते हैं, ठीक है। पहले मैं आपको, अ, Irrational Numbers कौन से टाइप के होते हैं वो बताता हूँ। जैसे non terminating, non terminating non recurring decimal numbers, ठीक है, non terminating non recurring decimal numbers, मतलब ऐसे decimal numbers जो कि कभी टर्मिनेट नहीं हो रहे हैं, जो भी कभी ख़त्म नहीं हो रहे हैं और ना ही वो रिपीट कर रहे हैं, ना ही उनमें कोई रिपीटेड पैटर्न दिख रहा है हमें। तो ऐसे नंबर्स अगर हमें दिखेंगे तो हम उन्हें Irrational Numbers बोलेंगे। और दूसरे टाइप के जो Irrational Numbers होते हैं मैं वो बताता हूँ कि वो कौन से टाइप के नंबर्स होते हैं। जैसे अगर आपको दे रखा है square root of a non perfect square number, किसी नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर का अगर स्क्वायर रूट बोले तो वो एक Irrational Number होता है, ठीक है। या फिर second type, a cube root, cube root of a non perfect cube number, वो एक हमारा Irrational Number होगा, और इसी तरह एंड सो ऑन, ठीक है। तो ये चार कैटेगरीज ऑफ नंबर्स होते हैं जिससे आप क्लासिफाई कर लोगे। आप देखते ही पहचान में आपके आना चाहिए कि ये नंबर Rational है या Irrational है। मैं फिर से बताता हूँ और इस बार आपको एग्जाम्पल्स के साथ बताऊंगा। रियल नंबर्स दो टाइप के होते हैं, Rational Numbers और Irrational Numbers. जो Rational Numbers होते हैं उनको पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हो, जहाँ पे पी और क्यू इंटीजर्स होते हैं और Q not equal to zero. Irrational numbers को आप पी बाई क्यू के फॉर्म में नहीं लिख सकते, जहाँ पी और क्यू इंटीजर्स और Q not equal to zero. Rational numbers दो टाइप के होते हैं, या तो Terminating Decimal Numbers होंगे या non terminating but recurring numbers होंगे। अब Terminating Decimal Numbers कैसे हो गए, जैसे मैंने लिखा टू, क्या ये Rational Number है? आप सब जानते हो है। अब कैसे है? Because two can be written as two point zero and finish, ठीक है। Two point zero is terminating, two point zero zero is terminating, two point zero zero के बाद खत्म हो रहा है तो दैट इज टर्मिनेटिंग, ठीक है। Three point four to five, क्या ये Terminating डेसिमल है? हाँ है, इसके बाद मैं कुछ नहीं लिख रहा हूँ, ठीक है। This is terminating decimal number. उसके बाद seven point nine eight seven six five four three two one, क्या ये Terminating Decimal Number है? तो these all type of numbers are my rational numbers. तो आपको समझ में आ गया। अगर मैं लिखूँ जीरो, क्या ये Terminating Decimal Number है? है, because zero can be written as zero point zero, ठीक है। तो this is also terminating decimal number. तो कोई भी, तो ये वाली कैटेगरी आप समझ गए, Terminating Decimal Numbers मैंने किन किन को बोला। तो जो नंबर्स सीधे सीधे आपको होल नंबर्स या कोई भी इंटीजर आपको दिखे वो सीधे सीधे Terminating Decimal Number हो गया, ठीक है। और अगर डेसिमल्स में मिले और उसके बाद हमने कुछ और नहीं लिखा है, कुछ डिजिट्स के बाद हमने रोक दिया है हम, हमने लिखना, तो that is also Terminating Decimal Number, ठीक है। अब non terminating but recurring decimal numbers कैसे हैं, ठीक है। ये नंबर्स मैंने लिखा जैसे two point three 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 और मैं डॉट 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 लगा रहा हूँ, मतलब अब आप देख रहे हो कि एक पैटर्न बन रहा है, ठीक है। टू पॉइंट के बाद टू के बाद पॉइंट, उसके बाद फिर three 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 repeat कर रहा है, तो this is the non terminating but recurring number. Non terminating है क्योंकि मैं इन्फिनिटी तक इसको लिखता चला जा रहा हूँ, बट रिकरिंग है कैसे पता चल रहा है मुझे? पैटर्न पता चल रहा है। रिकरिंग नंबर मतलब पैटर्न आपको दिखना चाहिए, ठीक है। अब मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ? टू पॉइंट थ्री बार। ये बार आप तब लगा, उस पार्ट ऑफ नंबर पे लगाते हो जो आपको बार बार दिख रहा है, जो रिपीटिंग हो रहा है, ठीक है। जैसे मैंने लिखा two point six seven six seven six seven dot dot dot, तो आप यहाँ देख रहे हो कि सिक्स सेवन है जो कि बार बार रिपीट कर रहा है, ठीक है। तो आप इसको लिख सकते हो टू पॉइंट सिक्स सेवन बार, ठीक है, अब जैसे मैंने एक लिखा number two point three four five six bar, अब मैंने यहाँ पे बार कहाँ पे लगाया, सिर्फ फाइव सिक्स पे लगाया। तो अब ये इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है नंबर है मेरा two point two point three four five six five six five six and कहाँ तक, इन्फिनिटी तक। तो जब भी आपको पैटर्न नज़र आएगा, ठीक है, डेसिमल के बाद आपको पैटर्न नज़र आएगा, तो ऐसे नंबर्स जब एक रिपीटिंग पैटर्न नज़र आएगा तो ऐसे numbers non terminating but recurring numbers होंगे, और ये नंबर्स भी आपके पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखे जा सकते हैं, इनको भी आप Rational Numbers बोलोगे। ठीक है, तो we will learn how to write these numbers in P by Q form in next class. हम नेक्स्ट class में जानेंगे कि how to write these numbers in P by Q form. ठीक है, how to write these numbers in P upon Q form. क्यों हम बोल रहे हैं ऐसा, क्योंकि अगर ये Rational Number है तो इनको पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखा जा सकता है। ठीक है, और वही हम नेक्स्ट class में अपनी सीखेंगे। तो यहाँ तक समझ में आया कि Terminating Decimal Number हो या Non Terminating Recurring Numbers हो, तो ऐसे दोनों नंबर्स को आप Rational Numbers बोलोगे। ये Rational Numbers की पहचान है। ठीक है, Rational Numbers सिर्फ इन्हीं दो कैटेगरीज में आते हैं, या तो Terminating होंगे या फिर Non Terminating but recurring होंगे। अब हम Irrational Numbers की बात अगर करें तो non terminating non recurring decimal numbers. For example मैंने लिखा two point three four one two three nine eight seven two five four dash dash dash, मतलब कोई इसमें रिपीटिंग पैटर्न आपको पता नहीं चलेगा, आप ढूंढ नहीं पाओगे कोई पैटर्न। ठीक है, लेकिन ये डेसिमल कभी ख़त्म भी नहीं होगा, ये डिवीजन कभी ख़त्म भी नहीं होगा और ये नंबर इन्फिनिटी तक चला जाएगा। ठीक है, मतलब ऐसे नंबर्स जिनमें नो पैटर्न, ठीक है, and, uh, not terminating, not terminating मतलब their, their decimal expansion continues till infinity. आप इन्फिनिटी तक डिवाइड करते चले जाओ, जो आपको क्वेश्चन मिलेगा वो लिखते चले जाओ और आप इन्फिनिटी तक इसको डिवीजन खत्म नहीं होता। तो ऐसे numbers non terminating and non recurring होंगे और ऐसे नंबर्स होते हैं हमारे Irrational Numbers. ठीक है, मतलब आपको उनमें कोई पैटर्न नहीं नजर आएगा। अगर कोई पैटर्न नज़र नहीं आया, आप कहीं पे बार नहीं लगा पाओगे। ठीक है, आपको बार जैसा नहीं दिखेगा। तो जिन नंबर्स के ऊपर बार लगा रहता है that means वहाँ पैटर्न है and they are recurring numbers. ठीक है, वो Rational होते हैं। बट जहाँ बार नहीं होता और इस तरह से लिखा जाता है, they are non terminating non recurring decimal numbers, जो कि Irrational Numbers होते हैं। ठीक है, तो एक तो पहचान ये हो गई जो आपको ध्यान रखनी है। अब एक पहचान और है Irrational Numbers की, बहुत ही अच्छी, जैसे square root of a not perfect square number. अभी मैं पहले जैसे बताऊँ परफेक्ट स्क्वायर नंबर क्या होता है। परफेक्ट स्क्वायर नंबर क्या होता है, for example one, for example four, for example nine, ये ऐसे नंबर्स हैं जो किसी न किसी का स्क्वायर है। जैसे वन किसका स्क्वायर है, वन का स्क्वायर है, फोर किस नंबर का स्क्वायर है, टू का स्क्वायर है और माइनस टू का भी स्क्वायर है, नाइन किसका स्क्वायर है, थ्री का स्क्वायर है और माइनस थ्री का भी स्क्वायर है। उसी तरह सिक्सटीन, फिर ट्वेंटी फाइव, फिर फोर्टी नाइन, थर्टी सिक्स, ये सारे नंबर्स को आप परफेक्ट स्क्वायर नंबर बोलोगे। वो नंबर जो किसी और नंबर का स्क्वायर हो उन नंबर्स को आप परफेक्ट स्क्वायर बोलोगे, ठीक है। अगर मैं लिखूँ अंडर रूट वन तो आंसर क्या आएगा, वन। अगर मैं बोलूँ अंडर रूट फोर कितना होता है, आप बोलोगे टू। अगर मैं बोलूँ अंडर रूट नाइन कितना होता है, आप बोलोगे थ्री, ठीक है। तो अगर परफेक्ट स्क्वायर नंबर का आपने स्क्वायर रूट निकाला तो वो एक Rational Number आएगा कि नहीं, ठीक है। परफेक्ट स्क्वायर नंबर का square root would be a rational number, ठीक है। इसीलिए नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर का अगर आप स्क्वायर रूट निकालोगे that would become irrational. For example under root two, under root three, under root five, under root seven, under root eight and so on, ठीक है। किसी नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर जैसे टू, टू किसी का भी स्क्वायर नहीं है, ठीक है, टू खुद किसी का स्क्वायर नहीं है, तो टू का अगर आप स्क्वायर रूट निकालोगे तो आपको एक Irrational Number मिलेगा, ठीक है। अब थ्री किसी का भी स्क्वायर नहीं है, आप उसका स्क्वायर रूट निकालोगे तो फिर आपको एक Irrational Number मिलेगा, ठीक है। तो ये वाली कैटेगरी समझ में आई कि square root of a non perfect square number, ठीक है। अगर किसी नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर का आप स्क्वायर रूट निकालते हो तो वो एक Irrational Number होता है। उसी तरह cube root of a non perfect cube number, जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको पहले बता दूँ कि what are perfect cube number, ठीक है। परफेक्ट क्यूब नंबर्स किनको बोलते हैं, जो वो नंबर जो किसी और नंबर के क्यूब हैं। जैसे वन, वन किसका क्यूब है, आप बोलोगे वन का क्यूब वन है। एट किसका क्यूब है, आप बोलोगे टू का क्यूब एट है, because two into two into two is eight. अगर मैं बोलूँ ट्वेंटी सेवन किसका क्यूब है तो आप बोलोगे ट्वेंटी सेवन इज थ्री का cube, three into three nine, nine three ज़ा ट्वेंटी सेवन, ठीक है। These are perfect cube numbers, जो किसी न किसी नंबर के क्यूब हैं उनको परफेक्ट क्यूब नंबर बोलता हूँ। अब इनके बीच में जो नंबर्स हैं that are non perfect cube numbers, ठीक है। तो अगर नॉन परफेक्ट क्यूब नंबर्स का आप क्यूब रूट निकालोगे, ठीक है, तो वो फिर से आपका Irrational Number आ जाएगा। जैसे cube root of two, cube root of three, cube root of four, cube root of five, ठीक है। एंड उसी तरह fourth root of non fourth power number, समझ गए ना। तो इसी तरह से आपकी ये एक कैटेगरी ये हो गई, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल्स के साथ बहुत ही अच्छे तरीके से आपको ये समझा दिया दोस्तों कि आप किस तरह से किसी नंबर को पहचानोगे कि वो नंबर Rational है कि Irrational है। और पहले, इससे पहले मैंने मेन class में, इससे पहले मैंने आपको ये समझाया कि आप किस तरह से किसी रियल नंबर का decimal expansion निकालोगे और वहाँ से देखोगे कि वो नंबर टर्मिनेटिंग है या नॉन Terminating decimal numbers है, ठीक है। नॉन Terminating decimal numbers दो टाइप का होता है, रिकरिंग एंड नॉन रिकरिंग, ठीक है। और Terminating decimal numbers और Non terminating but recurring decimal numbers, ये दोनों Rational Numbers होते हैं। आप इन दोनों को पी बाई क्यू के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हो। ये तो बहुत सिंपल कैटेगरी है, इसको तो आप लिख सकते हो, जैसे टू है, टू को आप टू बाई वन लिख सकते हो, ठीक है। इसको आप फोर, सॉरी, इसको आप three four two five upon one zero zero zero, ये पी बाई क्यू के फॉर्म में बन गया, ठीक है। जीरो को आप लिख सकते हो zero upon one P by Q के फॉर्म में बन गया। तो इसको आप पी बाई क्यू के फॉर्म में जानते हो। इसको हम सीखेंगे नेक्स्ट class में कि इन नंबर्स को आप कैसे, पी कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हो पी बाई क्यू के फॉर्म में, ठीक है। Non terminating non recurring decimal numbers, ये Irrational Number होता है। आपको एक फैक्ट बस याद रखना है कि पाई जो होता है, pi is also an irrational number, ठीक है। पाई भी एक Irrational Number है क्योंकि आप इसका जब decimal expansion करते हो, आप पाई का जब decimal expansion करते हो तो वो भी कभी ख़त्म नहीं होता है और ना ही कभी रिपीटिंग पैटर्न आता है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। तो दोस्तों आज की class में बस हम इतना ही करते हैं। नेक्स्ट class में हम सीखेंगे कि किस तरह से Non Terminating recurring numbers को आप पी बाई क्यू के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हो, ठीक है। तो आज की class में बस इतना ही। Thanks a lot.